हेलो फ्रेंड्स, तो हम अपने General awareness और General knowledge के Part-8 शुरू करते हैं, जिसमें हम Indian Economy के ऊपर कुछ पॉइंट्स, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देखेंगे और फिर उसके बेसिस पे एमसीक्यूज़ करेंगे। इसमें थोड़ा डिफरेंट तरीके से करते हैं, पहले हम कुछ पॉइंट्स देखेंगे, फिर उसके बेसिस पर हम अपना क्वेश्चन सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। इससे हमें काफ़ी लॉन्ग टर्म के लिए वो क्वेश्चंस याद हो जाएंगे। तो सबसे पहले देखते हैं, Ganga Aman Amantran Abhiyan is a unique open water rafting and kayaking expedition on the Ganga river to create awareness about water conservation. The Ganga Amantran Abhiyan is launched by Jal Shakti Ministry. तो ये गंगा आमंत्रण अभियान जो है ये एक तरह से रिवर स्पोर्ट्स को प्रमोट करने के लिए है, जो गंगा रिवर, रिवर राफ्टिंग होती है, जिसके ऊपर हम किसी हाई साइड से रिवर के नीचे आते हैं, मतलब एक बोट के थ्रू। तो ये जो गंगा आमंत्रण अभियान है उसके अंदर ये किसने, कौन सी मिनिस्ट्री ने लॉन्च किया है? ये जल शक्ति मिनिस्ट्री ने लॉन्च किया है। ठीक है, चलिए क्वेश्चन देखते हैं। Which ministry has started the Ganga Amantran Abhiyan? A Jal Shakti ministry, B ministry of environment, C ministry of drinking water and sanitation, D ministry of agriculture and farmer welfare. तो देखिए ऊपर वाले पॉइंट से क्लियरली हम, हमें पता है कि मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति, तो इसका करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। Currently there are one nine eighty nine members of the IMF. जो प्रेजेंट में 189 मेंबर हैं आईएमएफ के। आईएमएफ की फुल फॉर्म क्या होती है? International Monetary Fund, and its headquarter is in Washington. IMF का हेडक्वार्टर कहाँ है? Washington DC, Washington DC America USA में। Official language of in IMF is English. तो देखिए यहाँ पे हमने तीन चार क्वेश्चन एक तरह से कवर किए हैं। Currently there are 189 members, IMF की फुल फॉर्म, इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है, ऑफिशियल लैंग्वेज क्या है। ठीक है, अब क्वेश्चन देखते हैं। Which of the following statement is are correct about International Monetary Fund? इनमें से कौन सा स्टेटमेंट जो है वो आईएमएफ के रिलेटेड करेक्ट है? आईएमएफ हैज़ 164 मेंबर्स, तो देखिए 184 मेंबर्स हैं, तो ये तो रॉन्ग हो गया। 189 मेंबर्स हैं, ये तो रॉन्ग हो गया, point one. Official language is English, option 2, ये भी ये सही हो गया। Its headquarter is in Geneva Switzerland, तो देखिए ये भी रॉन्ग है। इसका हेडक्वार्टर कहाँ है आईएमएफ का? वाशिंगटन डीसी में। तो अब इन्होंने पूछा है कौन सा ऑप्शन करेक्ट है, तो इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा option number C, only 2।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The president of World Bank is in is the head of the World Bank Group. देखिए वर्ल्ड बैंक ग्रुप का जो हेड होता है वो प्रेसिडेंट जो होता है वर्ल्ड बैंक का, वही उसका हेड भी होता है। David Malpass is a incumbent president of the World Bank Group. Presently जो है वो डेविड मेलपास हैं उसके प्रेसिडेंट वर्ल्ड बैंक के। He is on the post of April 9 2019, April 9 से हैं। David has replace Jim Yong Ung Kim. तो उनसे पहले कौन थे यहाँ के प्रेसिडेंट? जिम योंग किम। ठीक है, क्वेश्चन देखते हैं हम। Who is the current chief of World Bank Group? A Donald Tusk, B David Malpass, C Christian ले Christian Lagarde, D Jim Yong Kim. तो देखिए ऑप्शन बी करेक्ट हो गया ना इसका, डेविड मालपास। अगर वो पूछता फॉर्मर कौन है तो Kim Jong Kim Yong Jim Yong Kim हो जाता। Next, direct taxes are the corporate tax, income taxes and wealth tax. देखिए जो टैक्स होते हैं वो कई टाइप के होते हैं, तो उसमें से जो एक टाइप का टैक्स है उसे कहते हैं डायरेक्ट टैक्स। तो डायरेक्ट टैक्स के अंदर कौ-, कौन सा आता है? Corporate tax, income tax, wealth tax. ठीक है, इनकम पर हमें जो टैक्स लग रहा है, और कॉर्पोरेट क्या होता है, जैसे कि जो कंपनीज होती हैं, और वेल्थ मतलब हमारे पास जितना एसेट्स हैं, एसेट्स किसे कहते हैं, मतलब हमारे पास संपत्ति कितनी है। अब wealth tax is direct tax, wealth tax भी एक डायरेक्ट टैक्स है which is impose on assets. देखिए हाउस, रेंट, बिल्डिंग एटसेट्रा, ये जैसे हमारे एसेट्स हो गए, तो इसके ऊपर कौन सा टैक्स लगता है? वेल्थ टैक्स। ठीक है, क्वेश्चन देखते हैं। Which of the following is the direct tax in India? इनमें से कौन सा जो है वो डायरेक्ट टैक्स है इंडिया के अंदर? Option A sales tax, option B VAT, option C wealth tax, option D goods and services tax. तो इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा सी वेल्थ टैक्स। हम देखिए इसमें जी ऑप्शन डी जो है वो गुड्स एंड सर्विसेज टैक्स, ये क्या, इसका, इसकी शॉर्ट फॉर्म है जीएसटी। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं। Monetary policy committee MPC is a 6 member committee. देखिए एमपीसी की फुल फॉर्म क्या हो गई? मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी। कितने मेंबर होते हैं इसमें? 6 मेंबर होते हैं। Headed by the governor of RBI. इसका हेड कौन होता है? आरबीआई के governor. MPC is formed after the amendment act in the RBI act. ये कब बनी थी? आरबीआई के अमेंडमेंट एक्ट में 1934 में, थ्रू द फाइनेंस एक्ट 2016।
तो जो आरबीआई का एक्ट था 1934 का, उसमें अमेंडमेंट करके 2016 में ये बनी थी मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी। क्वेश्चन देखते हैं, Which of the following statement is true about the monetary policy committee. इनमें से कौन सा ऑप्शन जो है वो करेक्ट है मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी के related. Option A, monetary policy committee is a 8 member committee. नहीं, ये तो कितनी मेंबर की कमेटी है, 6 मेंबर की है, तो ये तो ऑप्शन नहीं होगा। Monetary policy committee is headed by finance minister. नहीं, ये तो आरबीआई के गवर्नर फाइनेंस करते हैं, उसे हेड करते हैं, तो ऑप्शन बी भी रॉन्ग हो गया। Monetary policy committee is formed through the finance act 2016। अब ये देखिए, ये ये ऑप्शन करेक्ट हो गया है। ऑप्शन डी भी पढ़ लेते हैं। Monetary policy committee is constituted as per the RBI act 1935। नहीं, 1935 के एक्ट में नहीं, 1934 है वो, 1934 के एक्ट में अमेंड करा गया था 2016 में, तो इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। आगे चलते हैं। Common money refer to notes and coin, credit money is bank money. देखिए कॉमन मनी और क्रेडिट का मतलब होता है ना, जैसे कि क्रेडिट उधार को भी कहते हैं, जैसे किसी का हम किसी के ऊपर उधार है तो हमारा क्रेडिट है, या फिर वो फिजिकल फॉर्म में नहीं होती, मतलब हमने बैंक टू बैंक किसी को ट्रांसफ़र कर दी तो उसे हम क्रेडिट मनी भी कहते हैं। जैसे बैंक में आपको ऑप्शन आता है ना बैंक अकाउंट में कि you have credited some amounts, तो वो क्रेडिट हुआ है, एक्चुअल में आपको पैसे नहीं मिले हैं, लेकिन आपका किसी बैंक से के थ्रू दूसरे बैंक में आपका अमाउंट आ चुका है, तो उसे क्रेडिट मनी कहते हैं। और जबकि कॉमन मनी जो सिंपल होती है नोट्स के फॉर्म में और कॉइन्स के फॉर्म में जो हमारे पास डायरेक्टली आ जाती है। क्वेश्चन देखते हैं आप। Consider the following notes, coins and credit, which among the above come under the category of common money. काफ़ी इजी क्वेश्चन हो गया ना अब तो। ये कॉमन मनी के अंदर कौन कौन से आते हैं, नोट्स एंड कॉइन्स, तो ऑप्शन नंबर 1 एंड 2 जिसमें होगा वो करेक्ट हो जाएगा, तो इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। The share of a commercial banks total deposit kept with RBI. जो बैंक का जो टोटल अमाउंट होता है, टोटल डिपॉजिट होता है, उसमें से कुछ शेयर जो होता है वो आरबीआई अपने पास रखता है। मतलब जितने भी बैंक्स जो होते हैं हमारे, उनका कुछ परसेंट अमाउंट जो होता है, जो डिपॉजिट होता है उनके पास, वो किसके पास डिपॉजिट करते हैं, वो आरबीआई के पास। Commercial bank does not earn return on the money deposit as CRR. और वो जो अमाउंट देखिए, किसी बैंक के पास कुछ अमाउंट आया है, अब उसमें से कुछ परसेंट उनको आरबीआई के पास डिपॉजिट करना होता है, और उस आरबीआई के पास जो अमाउंट डिपॉजिट करते हैं उसे कहते हैं हम सीआरआर, ठीक है। और जो सीआरआर आरबीआई के पास डिपॉजिट होता है उसके ऊपर उन बैंक्स को कोई भी फ़ायदा नहीं होता, मतलब उन्हें कोई बेनिफिट नहीं मिलता।
ठीक है, C R R is a monitoring instrument used by RBI to control the liquidity of Indian banking system. C R R का आरबीआई क्या यूज़ करता है? वो यूज़ करता है कि हमारी जो इकोनॉमी है उसको मेंटेन करे रखे, उसमें लिक्विडिटी मतलब लिक्विडिटी मतलब फ्लो ऑफ मनी एक बेटर वे में चलता रहे, तो आरबीआई इसलिए वो अमाउंट ऑफ मनी लेता है। लेकिन उस अमाउंट ऑफ मनी का कोई भी बेनिफिट नहीं होता किसको, जो बैंक्स होते हैं। अब देखते हैं what is cash reserve ratio C R R. देखिए इसमें फुल फॉर्म भी हमें पता चल गया सी आर आर की, कैश रिजर्व रेशो। ऑप्शन पढ़ते हैं, share of commercial bank total deposit kept with RBI, share of commercial bank total deposit kept with itself, commercial bank need to have a portion of their total deposit in the form of cash and gold, none of the above. तो देखिए ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो गया है, क्योंकि इसमें इसने क्या बताया है कि share of the commercial bank total deposit kept with RBI, RBI के पास जो रखा जाता है, तो ऑप्शन नंबर सेवन करेक्ट हो गया है। आगे देखते हैं, the export credit guarantee corporation of India E C G C has launched Nirvik scheme to enhance loan availability for exporters and ease the lending process. Nirvik is a launch to boost export of the country. अब देखिए जो ई सी जी सी है, export and credit, export credit guarantee corporation of India, एक फुल फॉर्म आपको पता चल गई, E C G C export credit guarantee corporation of India. उन्होंने एक स्कीम लॉन्च करी है जिसका नाम है निर्विक। इसमें क्या है, आप जो एक्सपोर्टर्स हैं जो बाहर के कंट्रीज़ में यहाँ से इंडिया की प्रोडक्ट्स को सेल करते हैं उनको लोन दिया जाएगा, जिससे कि वो अपना प्रोडक्शन और अपना एक्सपोर्ट को इम्प्रूव कर सकते हैं। उस स्कीम का नाम क्या है, Nirvik. Nirvik is launch to boost export of the country. अब आपको इसमें एक चीज़ करनी है कि निर्विक की फुल फॉर्म देखनी है और इसके बारे में एक दो लाइनें इन्फॉर्मेशन भी लेनी है। ठीक है, चलिए क्वेश्चन देखते हैं। What is the Nirvik scheme? A scheme to help handloom sector of the country. Option B, a loan scheme for the exporter. Option C, health scheme launched to improve the condition of the malnourish in, malnutrition in the country. GST refund scheme. तो देखिए ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा, a loan scheme for exporters. ठीक है, आगे चलते हैं। On August 30, 2019, Finance Ministry of India announced to merge 10 public sector bank into 4 big sector banks. After this merger, now the number of public sector banks come down to 12 from 27 of the 2017. एक रूल आया था हमारा थर्टीन, थर्टी अगस्त 2019 को फाइनेंस मिनिस्ट्री ऑफ इंडिया ने क्या करा है, जो पब्लिक सेक्टर बैंक है मतलब जो गवर्नमेंट के बैंक हैं उनको फिर उनको एक चार बड़े बड़े बैंक्स में कन्वर्ट कर दिया गया, मतलब कई सारे बैंक्स को मर्ज करके एक बैंक बना दिया गया है। तो उसकी वजह से क्या हुआ है, जो हमारे पहले 27 पब्लिक सेक्टर बैंक थे वो अब रिड्यूस होकर 12 बैंक हो गए। ठीक है, क्वेश्चन देखते हैं। At present how many public sector banks are in India? 27, 12, 21 और 17। तो ईजिली बता सकते हैं currently there are 12 public sector bank, तो ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट हो जाएगा। पहले कितने थे? 27। नेक्स्ट पॉइंट पे आते हैं, definition of micro small and medium enterprises, M S M Es. आपने सुना होगा ना M S M Es. M S M Es की फुल फॉर्म होती है micro small and medium enterprises, micro small medium enterprises. ठीक है, जो इसकी डेफिनेशन होती है वो चेंज हुई है इन इंडियन सिंस फरवरी 2018। पहले मतलब जो इस डेफिनेशन का मतलब होता है, एक क्राइटेरिया होता है कि मतलब इतनी इनकम है तो उसको हम माइक्रो कहेंगे, उतनी इनकम है उसे मीडियम कहेंगे, और इस रेंज में आती है उसे मीडियम कहेंगे। Will be defined on the basis of annual turnover instead of investment in plant and machinery equipment. देखिए पहले एम एस एम ईज़ की जो डिफाइन करा जाता था वो डिफाइन करा जाता कि हमारा जो प्लांट है या फिर हमारी ये फैक्ट्री है वो कितनी महंगी है या फिर कितनी बड़ी है, उसमें कित-, कैसी कैसी मशीनरी लगी हुई है, मतलब उसकी एक कॉस्ट निकाली जाती थी और उसके बेसिस पे हम कैटेगराइज कर देते थे। लेकिन अब जो होगा, अब उसके बेसिस पे नहीं होगा, अब होगा कि एनुअल टर्नओवर कितना है। मतलब एनुअल टर्नओवर का मतलब होता है कि एक साल में उसने कितने का प्रोडक्ट बेचा, तो उसको जिस जो जिस जिस रेंज में आएगी एनुअल टर्नओवर की, उस हिसाब से हम डिफाइन करेंगे। अब उसमें देखते हैं, now the annual turnover limit for micro enterprises is less than 5 crore. तो जो माइक्रो एंटरप्राइजेज होंगे उसके लिए 5 करोड़ से कम होगा, स्मॉल एंटरप्राइजेज के लिए 5 करोड़ टू 75 करोड़ और मीडियम एंटरप्राइजेज के लिए 75 करोड़ टू 250 करोड़ होगा। उसमें बोथ मैन्युफैक्चरिंग और सर्विस सेक्टर भी आ जाएगा। नंबर 10 देखते हैं, what is the limit of annual turnover for small enterprises of manufacturing sector. देखिए स्मॉल एंटरप्राइजेज पूछा है तो स्मॉल एंटरप्राइजेज में क्या होता था, between 5 and 75, option B less than 5, ये तो स्मॉल के लिए होता है, मिनी उसके लिए माइक्रो के लिए होता था। बिटवीन 75 टू 250 और जस्ट 25 करोड़, तो ऑप्शन ए इसका करेक्ट हो जाएगा जो हमने पढ़ा था, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा इसका। आगे देखते हैं, the NABARD was established on the recommendation of Shri Sivaraman of 1917। Shri B Sivaraman is a former member of planning commission. जो N A B A R D जो है, ये स्कीम जो है वो former member of planning commission के रिकमेंडेशन पे बनाई गई थी।
Narasimhan committee 1998 constituted by RBI. Leeladhar committee 2008 chaired by RBI deputy governor और Nayak committee was constituted in 2014। ठीक है, सीक्वेंस में भी याद रख सकते हैं इसे। The following is not correctly matched. Narasimhan committee 1998 ये तो करेक्ट है। शिवरामन कमेटी 1985 ये रॉन्ग हो गया है ऑप्शन, क्योंकि ये तो 1979 में थी शिवरामन कमेटी, तो ऑप्शन बी हमारा इसका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं। One rupee note in India is signed by RBI governor, union finance minister, secretary finance minister और सेक्रेटरी कॉमर्स मिनिस्टर। तो इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा C, secretary finance minister. Next question देखते हैं। ये वाला क्वेश्चन जो है इसके पॉइंट्स देख लेते हैं। Global gender gap report is released by World Economic Forum. जो ग्लोबल जेंडर गैप रिपोर्ट है वो रिलीज करी जाती है वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के द्वारा। World development report, ease of doing business और global economic prospectus are released by World Bank. देखिए इसमें ध्यान रखना है कि वर्ल्ड बैंक कौन कौन सी रिलीज़ करता है और वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम। तो अब इसमें आपको एक चीज़ और करनी है कि वर्ल्ड बैंक और वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम और एशियन डेवलपमेंट बैंक, एक होता है मूडीज़, तो उसमें इंडिया की रैंकिंग और इसके बारे में थोड़ा सा देख लेना है आपको। ठीक है, क्वेश्चन नंबर थर्टीन देखते हैं। Which of the following report is not released by the World Bank. इसमें से कौन सी रिपोर्ट जो है वो वर्ल्ड बैंक के द्वारा रिलीज नहीं की जाती? World development report, ease of doing business, global economic prospectus, global gender gap report. तो इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ग्लोबल जेंडर गैप रिपोर्ट, क्योंकि वर्ल्ड बैंक नहीं करता है, ये कौन करता है? हमने ऊपर देखा था, ये करता है वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम। यहाँ जाते हैं। Question number fifteen, twenty rupees and the above value notes are printed in currency note press Nashik. जो ट्वेंटी रुपीज़ नोट होते हैं या उससे अबव के वैल्यू के जो नोट्स होते हैं वो कहाँ प्रिंट होते हैं? Security printing press Hyderabad, bank note press Dewas और all of the all of these. तो इसका करेक्ट ऑप्शन है सिक्योरिटी प्रिंटिंग प्रेस हैदराबाद में प्रिंट होते हैं। Question number sixteen, corporate tax is imposed by. जो कॉर्पोरेट टैक्स जो होता है जो कंपनीज के ऊपर लगाया जाता है, प्राइवेट कंपनीज के, वो कौन लगाता है? State government, local government, central government, both central and state government. तो करेक्ट ऑप्शन इसका है C, central government. Question number seventeen, India has the maximum foreign trade with. India की जो है मैक्सिमम फॉरेन ट्रेड किस कंट्री के साथ है? A Japan, B Germany, C USA और डी यूके। तो इसका करेक्ट ऑप्शन है option number C USA.
Question number 18, how much India needs to spend on its infrastructure to become USD 5 trillion economy by twenty forty, 2024 to 2025। तो इंडिया को कितना स्पेंड करना पड़ेगा इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर जिससे कि इंडिया की इकोनॉमी जो है वो 5 ट्रिलियन डॉलर की बन जाए। US trillion dollar 1.2, 1.4 trillion dollar, 1.6 trillion dollar और 1.8 ट्रिलियन डॉलर। तो इंडिया को लगभग 1.4 ट्रिलियन डॉलर का स्पेंड करना पड़ेगा अपनी इकोनॉमी में, जिससे कि वो 5 ट्रिलियन डॉलर की इकोनॉमी बन जाए। क्वेश्चन नंबर 19 देखते हैं। The year 2019 mark the golden jubilee of which event as per economic survey of India. जो 2019 का mark golden jubilee of which event, इसमें से कौन सा इवेंट है जो इकोनॉमिक सर्वे ने गोल्डन जुबली बताया है? पीएसयू का private, privatisation, bank capitalism, bank nationalism और सीपीएसई डिसइन्वेस्टमेंट। तो इसका करेक्ट ऑप्शन है बैंक नेशनलाइजेशन, जो 2019 में हुआ है। लास्ट क्वेश्चन देखते हैं आज का। Blue revolution is related to space research, poetry, pottery, fisheries और ड्रिंकिंग वाटर। ब्लू रिवॉल्यूशन किसे की वजह से हुआ है? तो इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अब आपको एक काम और करना है, ब्लू रिवॉल्यूशन हो गया, वाइट रिवॉल्यूशन हो गया, ग्रीन रिवॉल्यूशन हो गया, इनके बारे में देख लेना है कि कौन सा रिवॉल्यूशन किस रेस्पेक्ट में हुआ है। तो आपको किस तरह से लगा ये वाली वीडियो, इसको कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना, और मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें।